Hey guys, welcome to this video. इस वीडियो पे मैं आप लोगों को WordPress का एक बहुत ही रेयर केस या कह सकते हो रेयर प्रॉब्लम के बारे में बताऊंगा। तो अगर आपको इस तरीके का प्रॉब्लम आ रहा है, अगर आप फाइल कुछ फाइल अपलोड कर रहे हो और आपको इस तरीके का मैसेज आ रहा है sorry this file type is not permitted for security reason, जो कि WordPress में आता है फाइल अपलोड करने के टाइम, तो ये अगर आपको प्रॉब्लम आ रहा है तो इसको आप लोग किस तरीके से सॉल्व कर सकते हो, ये आपको बहुत ही ईजिली इस ट्यूटोरियल में समझ में आएगा। तो बेसिकली होता क्या है कि हम लोग जब भी अपने WordPress में कोई फाइल अपलोड करने जाते हैं, मतलब कोई हर फाइल में ये नहीं होता है, किसी किसी फाइल टाइप में होता है। जैसे आप देख सकते हो ये एक email message dot E M L ये वाला एक फाइल अपलोड हम लोग कर रहे थे, तो यहाँ पे हमें फील्ड बता रहा है और नीचे बता रहा है sorry this file type is not permitted for security reasons. ठीक है, तो इस प्रॉब्लम को आप लोग सॉल्व कर सकते हो, दो तीन तरीके से कर सकते हो। तो आप या तो थ्रू एफ टी पी, मतलब आप अपने फाइल को डायरेक्टली एफ टी पी के थ्रू अपलोड कर सकते हो, या फिर होस्टिंग अपने होस्टिंग के फाइल मैनेजर से कर सकते हो। बट क्योंकि वो सब कन्वीनियंट नहीं है, वो सब ईजी नहीं है, हम लोग अपने WordPress डैशबोर्ड से ही करना चाहेंगे, तो वो हम कैसे कर सकते हैं। तो आपने देखा जैसे हमने डॉट ई एम एल करके एक फ़ाइल अपलोड कर रहे थे, तो वो बेसिकली क्या होता है, वो प्रॉब्लम होता है एक्सटेंशन का। तो आप ध्यान में रखिएगा, ये सब जो एक्सटेंशन होते हैं बेसिकली ये सब एक्सटेंशंस WordPress हमेशा अलाउ कर देता है ज़्यादातर, बट इससे अलग एक्सटेंशन WordPress अलाउ नहीं करता है। तो बेसिकली ज़्यादा कुछ नहीं करना है आपको, आपको जस्ट अपने WordPress WordPress के फाइल अपलोड टाइप्स में जाके आपको एक काम करना होगा। तो आप सिंपली क्या करो ना, WordPress के प्लगइन सेक्शन पे जाओ और आप एक प्लगइन है, ये वाला प्लगइन आप देख सकते हो फाइल अपलोड टाइप्स, इसको आप लोग इंस्टॉल कर लेना, जो कि डब्ल्यू पी फॉर्म्स की तरफ से है। ठीक है, इसको आप लोग इंस्टॉल कर लेना। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको WordPress के डैशबोर्ड से सेटिंग सेक्शन में जाना है और नीचे आपको फाइल अपलोड टाइप्स दिखेंगे। ठीक है, इस तरीके से देखिए मैंने यहाँ पे स्क्रीनशॉट लेके दिखाया आपको। तो फाइल अपलोड टाइप्स इस तरीके से दिखेंगे, उस पर आपको क्लिक करना है और उस पर क्लिक करने के बाद आपको सर्च करना है E M L. E M L search करने के बाद आपको यहाँ पे एनेबल कर देना है, जैसे हमने यहाँ पे किया है, आप देख लीजिए। तो अगर मान लीजिए आपका कोई और फाइल टाइप है जो आपको अपलोड करने में प्रॉब्लम हो रहा है, तो आप उसको यहाँ पे सर्च कीजिए और उसको ऐसे करके एनेबल कर दीजिए। जैसे आप लोग एनेबल कर दोगे और सेव कर दोगे तो आप ट्राई करके देखना आपका जो भी फाइल है वो फाइल अपलोड हो जाएगा। तो आप देख सकते हो ये फाइल अपलोड हो चुका है अभी। तो आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा बहुत ही आसानी से। मैं इस वीडियो को प्रैक्टिकली नहीं दिखाया हूँ, अपने स्लाइड्स में दिखाया हूँ, ठीक है, ताकि आप लोगों को जल्दी से जल्दी बता पाऊँ जो भी सॉल्यूशन है। तो बहुत ही ईजी सॉल्यूशन है यार, एक बार सोच के देखो। और अगर आप लोग WordPress में वेबसाइट बनाते हो तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि WordPress से रिलेटेड हर एक चीज़ हम लोग डिस्कस करेंगे इस चैनल पर। तो थैंक यू, फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ।